रामपुर नाम के एक गांव में भोला नाम का एक किसान रहता था। उसके पास आम का बगीचा था। वह रोज सवेरे आम के खेत जाकर उन आम के पेड़ों को पानी डालता और उनकी निगरानी करता। इस साल पेड़ों को अच्छे खासे आम आए थे। वह ऑर्गेनिक तरीके से आम को पकाता था। उसने सोचा कि इन आमों को गांव में बेचकर पैसे कमाएंगे। फिर वो उन आमों को गांव में जाकर बेचने लगा। पर इस साल भोला को आम के अच्छे दाम नहीं मिलते हैं, इसीलिए वो आम को वापस घर ले आता है। तभी एक आदमी भोला से पूछता है, अरे भोला, क्या हुआ, इतने उदास क्यों हो? अरे भाई, मंडी में आम के दाम बहुत गिर गए हैं, इसलिए मैंने वहां आम नहीं बेचे। भोला ने कहा, तुम ऐसा करो, उन आमों को शहर के सड़क पर जाकर सीधे लोगों को बेचो। मेरा एक दोस्त किसान भी ऐसा ही कर रहा है, उसे अच्छा खासा मुनाफा हो रहा है। ऐसा कहकर वो आदमी वहां से चला जाता है। अगले दिन भोला आमों को लेकर बेचने के लिए सड़क पर निकलता है। भोला अपने आम एक भीड़ भाड़ वाले जगह रखता है। भोला के बढ़िया आम लोग हाथों हाथ लेते हैं। देखते ही देखते भोला के सब आम बिक गए और कमाई भी अच्छी हुई। वह खुश होकर घर लौटता है। भोला के पड़ोस में एक लालची किसान शंकर रहता था। शंकर चौंक जाता है। वह भोला के हाथ पैसों की थैली देखता है। शंकर चुपके से भोला और उसके पत्नी की बातें सुन लेता है कि कैसे उन्होंने सड़क किनारे जाकर आम बेचे और पैसे कमाए। फिर अगली सुबह शंकर भी अपने खेत में जाकर कच्चे आम तोड़ता है और उन पर पेस्टिसाइड दवाइयां छिड़ककर उनको पकाता है। वो सोचता है कि अब तो उनके आम खूब बिकेंगे और भोला के बराबर पैसे कमा पाएगा। अगले दिन शंकर सड़क किनारे बैठा आम बेचने लगता है, पर कोई भी उसके पास आम खरीदने नहीं जाता। लोग भोला के आम ही खाना पसंद करते हैं। शंकर को यह देखकर बहुत गुस्सा आता है कि कोई उसके पास आम खरीदने नहीं आ रहा है। वह सोचता है, किसी भी तरह भोला को ठिकाने लगाना पड़ेगा। फिर रात को शंकर चोरी करने भोला के घर जाता है। भोला पैसे कपाट में रखता है। जब भोला और उसकी पत्नी सो जाते हैं तो शंकर वो पैसे चुराकर भाग जाता है। अगले दिन भोला के घर लोग जमा होते हैं। एक आदमी भोला से पूछता है, अरे भोला, क्या हुआ, तुम इतना दुखी क्यों हो? कल रात मेरे घर में रखे पैसे कोई चुराकर भाग गया, मैं तो बर्बाद हो गया। भोला बोला, चिंता मत करो, अब रोने से कोई फायदा नहीं, खेत जाओ और काम करो, भगवान जरूर तुम्हारी मदद करेगा। वो आदमी बोला। बेचारा भोला उदास होकर अपने खेत में जाता है। खेत जाने के बाद वहां वन देवता प्रकट होते हैं और कहते हैं, कैसे हो भोला, मुझे सब पता है, तुम्हारे साथ कैसे अन्याय हुआ है और मुझे पता है कि तुम एक मेहनती और ईमानदार व्यक्ति हो, इसीलिए मैं तुम पर प्रसन्न हूं और तुम्हें मैं इस पेड़ को जादुई आम आने का वरदान देता हूं। इस पेड़ के आम चाहे कितने भी तोड़ो पर कभी खत्म नहीं होंगे। इसे बेचकर तुम सुखी हो जाओगे। तथास्तु। फिर भोला उस पेड़ के आम तोड़ता है। फिर चमत्कार हो जाता है। भोला ने आम तोड़े भी तो उस जगह फिर से पके आम आ जाते हैं। भोला उन आमों को लेकर सड़क किनारे बेचने लगता है। आम के साथ साथ अब वो आम का जूस और आम से बनने वाले अन्य पदार्थ भी बेचने लगता है। इससे उसका व्यापार अच्छे से चलने लगता है और फिर वो अमीर बन जाता है। यह देख शंकर हैरान हो जाता है कि कैसे कम दिनों में भोला ने इतनी तरक्की कर ली। जब वो भोला के घर जाता है तो भोला और उसकी पत्नी का वार्तालाप सुनता है। भोला कहता है, उस जादुई पेड़ ने तो कमाल कर दिया। अगर वो पेड़ नहीं होता तो आज हम इस मुकाम तक नहीं पहुंचते। और वो सो जाते हैं। फिर शंकर खुद से कहता है, अच्छा तो ये बात है, मैं अभी जाकर उस पेड़ के सारे आम तोड़ लेता हूँ। और शंकर उस पेड़ के पास जाता है और पेड़ पे चढ़ता है। जब वो आम तोड़ने ही लगता है तो उसका संतुलन चला जाता है और शंकर धड़ाम से नीचे गिरता है। नीचे गिरने के बाद वो जोर से चिल्लाता है, अरे अरे मर गया रे, बचाओ, अरे बचाओ रे, कोई बचाओ। यह सुनकर भोला और पड़ोस वाले वहां आ जाते हैं। तब सभी को शंकर के कृत्य के बारे में पता चलता है और वे लोग उसे और पीटते हैं और फिर पुलिस बुलाकर उनके हवाले कर देते हैं। तो दोस्तों, कैसी लगी ये कहानी हमें जरूर बताइए।
बहुत दिनों पुरानी बात है। एक गांव में दो भाई रहते थे। एक बहुत अमीर था, उसका नाम हरि था। उसके पास सब कुछ था। दूसरा भाई गरीब था, उसका नाम भोला था। उसके पास खाने पीने के लाले थे और पहनने के लिए ठीक से कपड़े भी नहीं थे। उसका परिवार भूख से तड़पता था। भोला ने सोचा क्यों ना भाई के पास जाकर कुछ मदद मांगी जाए। जब भाई हरि के पास भोला गया तो उसने मदद करने से इनकार कर दिया। भोला बहुत दुखी हुआ। एक दिन भोला काम की तलाश में भटक रहा था। रास्ते में उसे एक बूढ़ा आदमी दिखा। उसके पास 3 पेटियां थीं। उससे वो पेटियां नहीं उठाई जा रही थी। भोला उसके पास गया। लगता है बहुत भारी है, क्या मैं आपकी कुछ मदद कर दूं? भोला ने पूछा। ठीक है बेटा, इसे उठा लो और मेरे घर तक ले चलो। हाँ बाबा। ऐसा कहते ही भोला उस आदमी के पीछे पीछे चल दिया और उस आदमी के घर तक पहुंचा।
शुक्रिया बेटा, लेकिन मुझे बताओ तुम इतना परेशान क्यों हो? क्या कोई तकलीफ है? बाबा जी, मैं बहुत गरीब हूं, एक वक्त का खाना भी नहीं मेरे पास, काम भी नहीं मिल रहा। तुम यहीं रुको बेटा, मैं अभी आता हूं। वो आदमी घर में जाता है और साथ में एक पेटी लाता है। ये लो बेटा, ये पेटी तुम रख लो। पर मैं इसको लेकर क्या करूंगा? ये ऐसी वैसी पेटी नहीं है, जादुई पेटी है। इसे खोलते ही तुम्हें जो चाहे मिल जाएगा। जादुई पेटी? अरे वाह, लेकिन ये आप मुझे क्यों दे रहे हैं? बेटा, अब मुझे इसकी जरूरत नहीं, तुम्हें काम आएगी, तुम ले लो। अच्छा बाबा जी, भोला बोला। और सुनो, काम होने के बाद इसे बंद करना ना भूलना, नहीं तो अनर्थ हो जाएगा। शुक्रिया बाबा जी, अब मैं चलता हूं। भोला वो पेटी खुशी खुशी घर लेकर जाता है और जाते ही पत्नी को कहता है, ये देखो मुझे क्या मिला है। पत्नी बोली, ये कौन सी पेटी ले आए हो? हमें खाना चाहिए, इस पेटी का क्या करेंगे? अरे भगवान, ये ऐसी वैसी पेटी नहीं है, जादुई पेटी है, हमें जो भी चाहिए हमें दे देगी। सच में? क्या अब हम कभी भूखे नहीं रहेंगे? पत्नी बोली, नहीं भगवान, अब बातें ही करोगी या इस पेटी का चमत्कार भी देखोगी? फिर भोला उस पेटी से कहता है, जादुई पेटी, हमें ढेर सारा खाना दो। पेटी खुलती है, उसमें से अलग अलग प्रकार के व्यंजन बाहर आते हैं। भोला और उसकी पत्नी ने पेट भर के खाना खाया और पेटी को बंद कर दिया। फिर उसने पेटी से रोज नई नई चीजें निकालना शुरू किया। कभी चावल, तो कभी अनाज, तो कभी दाल, तो कभी बाजार का सामान। धीरे धीरे उसकी गरीबी दूर होने लगी। एक दिन भोला सामान लेकर बाजार जा रहा था। उसके भाई ने पूछा, कहां जा रहे हो? यहीं बाजार में सामान बेचने। उसके भाई ने सोचा, अरे कुछ दिन पहले इसके पास खाने के लिए नहीं था और आज सामान बेच रहा है, कुछ तो गड़बड़ है। तब भी तो मुझसे मदद मांगने आया था, आज इसका पीछा करता हूं। भोला जब सारा सामान बेचकर घर जाता है, उसका भाई उसके पीछे जाता है और खिड़की से झांकता है। भोला और उसकी पत्नी उस जादुई पेटी से अलग अलग सामान मंगवा रहे थे। उसका भाई ये सब देख लेता है। अच्छा, तो ये बात है, जादुई पेटी, ये तो बहुत अच्छी चीज है। वो जादुई पेटी मुझे चाहिए, वो भी आज। रात होते ही हरी चुपके से भोला के घर से वो पेटी चुराकर भाग जाता है।
अब तो मैं भी अमीर बन जाऊंगा। फिर हरी जंगल की ओर भागता है। इस पेटी को मैं घर में नहीं रख सकता, नहीं तो सबको पता चल जाएगा। दौड़ते दौड़ते वो थक जाता है और एक गड्ढे में गिर जाता है। प्यास लगने से वो जादुई पेटी से पानी मांगता है। पेटी से पानी आना शुरू होता है। बस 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 बस, इतना ही, इतना ही चाहिए और नहीं, बस बस। हरी गड्ढे में होने के कारण वो गड्ढा पानी से भर जाता है। हरी को तैरना भी नहीं आता, इसलिए हरी उस पानी में डूब जाता है। तो बच्चों, क्या समझे इस कहानी से कि किसी से ईर्ष्या नहीं करनी चाहिए, जो है उसी में खुश रहो।